सो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो फाइनली आज यहाँ पे M I U I twelve officially globally announce कर दी गई है और यहाँ पे हमको डिवाइस लिस्ट भी पता चल गई है कौन कौन से डिवाइसेस में आएगा, साथ ही साथ क्या क्या यहाँ पे नया फीचर होगा वो भी हमको पता चल गया है। तो आज की वीडियो में यहाँ पे आपको बताऊंगा कौन कौन से ऐसे फीचर हैं जो कि ग्लोबल के अंदर आपको देखने को मिलने वाले हैं और कौन कौन से ऐसे फीचर हैं जो कि नहीं देखने को मिल मिले हैं और और कौन कौन से डिवाइस में आने वाला है। इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है, तो उसकी वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, आप जाके वहां पे चेक कर सकते हो कि आपके डिवाइस का नाम है कि नहीं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे रेड कलर का बटन जरूर से दबा दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर से कर देना। तो यहां पे आप देख सकते हो मैंने already M I U I China ROM डाल रखी है और आपको यहां पे बता दूं कि इसमें से ग्लोबल के अंदर कौन कौन सा फीचर आने वाला है। तो सबसे पहले तो आज लॉन्च इवेंट था और लॉन्च इवेंट में यहां पे ज्यादा बात तो नहीं करी गई कंट्रोल सेंटर के बारे में, लेकिन एक दो बार इसको यहां पे दिखाया गया था जिसमें इसमें आपको एनिमेशन काफी सारे देखने को मिलते हैं उसी के रिगार्डिंग। लेकिन इसके रिगार्डिंग बहुत ज्यादा यहां पे बात नहीं करी गई कि वो ज्यादा लेके आ रहे हैं। अब एक वजह इसकी ये भी हो सकती है क्योंकि ये आई ओ एस से बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड है तो इसलिए वो ज्यादा इसको हाईलाइट नहीं कर रहे हैं। लेकिन कंट्रोल सेंटर आएगा ये बात यहां पे कंफर्म हो गई है, लेकिन इसके लिए अलग से कोई ऐसा यहां पे नहीं दिया गया कि आपको ये कंट्रोल सेंटर में ऐसा ऐसा देखने को मिलेगा, इसलिए मुझे थोड़ा इसके रिगार्डिंग डाउट है। लेकिन ऐसा होपफुली आएगा जरूर क्योंकि उसको दिखाया गया था एक दो प्रेजेंटेशन में जहां पे इसमें इसके आइकन्स वगैरह को कस्टमाइजेशन को दिखाया था। उसी के अलावा दूसरी चीज यहां पे आज सिस्टम वाइड एनिमेशन आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। आप कोई भी चीज ओपन करो क्लोज करो, आपको यहां पे फुल, जैसे इसमें बोला गया है कि यार थ्री डी टाइप का एनिमेशन आपको देखने को मिलता है कि यही जो ऐप आइकन है यही बड़ा होके आपकी स्क्रीन बनता है। इस तरीके का यहाँ पे आपको पूरा कस्टमाइजेशन इसके अंदर देखने को मिलने वाला है, जो कि एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग यहाँ पे एनिमेशन आपको देखने को मिलता है। चाहे आप कोई भी आइकन्स वगैरह में ही ले लो, सभी चीज में आपको एक बहुत ही अच्छे अच्छे एनिमेशन अब आपको इसके अंदर भर के देखने को मिलने वाले हैं, जो कि एक इसकी कूल बात यहाँ पे होगी और ये आपको यहाँ ग्लोबल के अंदर भी मिलेगा। तीसरी चीज यहाँ पे यार जिसके लिए बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं वो है सुपर लाइव वॉलपेपर। वो भी इसके अंदर ऑफिशियल हो गया है कि आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज मैं बता दूं, ये सुपर लाइव वॉलपेपर जो आपको देखने को मिलता है ये सभी डिवाइसेस के लिए आपको नहीं मिलेगा। ये सिर्फ जो हाई एंड डिवाइसेस हैं Redmi के सीरीज उनके लिए यहाँ पे इनको कंफर्म कर दिया गया है कि देखने को मिलेगा। फिलहाल अभी सभी जो Redmi Note series है उसके लिए इसको कंफर्म नहीं किया गया है। इसके अंदर दो वॉलपेपर आते हैं, एक यहाँ पे ये होम वाला आपको देखने को मिलता है जो कि अर्थ है, एक प्लेनेट रेड का आपको देखने को यहाँ पे मिलता है। दोनों ही काफी कूल यहाँ पे सुपर लाइव वॉलपेपर रहते हैं और ये एक अच्छी चीज है कि दोनों ही आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे अपडेट के बाद, जो कि ग्लोबल के अंदर आपको यहाँ पे आने वाला है। उसी के अलावा यहाँ पे जो वेदर ऐप है बहुत सारे लोगों को पसंद आई थी, मेरी पर्सनल फेवरेट यहाँ पे ये रहती है और इसको भी यहाँ पे M I U I आपको यहाँ पे ग्लोबल स्टेबल के अंदर दिया जाएगा। वेदर ऐप आप देख सकते हो उसको नेचर लाइक बनाया गया है, मतलब आपका बाहर जैसा भी आपका वेदर होगा उस टाइप का पूरा आपको बैकग्राउंड में दिखाई देगा। बारिश होती है यार तो बारिश में इसमें आवाज भी आती है, साउंड इफेक्ट्स भी आते हैं, लाइटनिंग के इफेक्ट्स भी आपको सब देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत ही नेक्स्ट लेवल यहाँ पे रहता है। उसी के अलावा यहाँ पे आप विजुअलाइजेशन में बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है कि मतलब यार आप जानते हो कि आपको अगर कोई पढ़ के बताएगा इतना नहीं समझ में आता है, लेकिन अगर आपको विजुअली यहाँ पे सब चीज़ रिप्रेजेंट कर दिया जाए तो वो आप बहुत ही जल्दी यहाँ पे समझ सकते हो। तो उसी तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हो M I U I twelve के अंदर विजुअल बहुत ज़्यादा चेंजेस आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो स्टोरेज में आपको यहाँ पे सब चीज़ का देखने को मिलता है, कौन सा ऐप आपका कितनी जगह खा रहा है और कितनी जगह आपकी यहाँ पे स्पेस खाली है, तो इस तरीके से देखने को मिलता है। इवन आप यहाँ पे चले जाओ बैटरी में तो बैटरी में आपको यहाँ पे पूरा देखने को मिल जाएगा कि बैटरी आपकी कितनी बची है, कितनी यहाँ पे यूज्ड हो गई है। उसी के अलावा अगर हम बैटरी स्टैट्स में भी चले जाएं तो आपको ग्राफ और चार्ट दोनों का अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें आप इजीली अपनी जो स्टैट्स है बैटरी वगैरह की हर जगह की यहाँ पे चेक कर सकते हो। ये अब पूरे सिस्टम वाइड बहुत जगह चेंजेस आपको ये देखने को मिल जाएंगे जब आप यहाँ पे आप M I U I twelve को यूज करोगे। थोड़ा सा चेंज यहाँ पे आप ये भी देख सकते हो कि अब यहाँ पे जो स्टोरेज में ये है ना वाटर टाइप का लगता है आपके फोन के हिसाब से, ऊपर नीचे हिलता डुलता रहता है, ये भी एक काफी कूल ऑप्शन इसके अंदर रहता है। उसी के अलावा आपको लाइव आइकन सभी में मोस्टली देखने को मिल जाएंगे। एक चीज आपको यहाँ पे नोटिस कराता हूं तो देखना, मैं यहाँ पे इस आइकन को यहाँ पे रिमूव करूंगा और आप देखोगे जितने भी आइकन्स हैं अगल बगल वो सब के पे भी इफेक्ट आपको देखने को मिलता है, जो कि एक काफी कूल चीज है। फिर से आप यहाँ पे ध्यान दो तो मैं इस आइकन को रिमूव करता हूं और आप देख सकते हो जितने अगल बगल वाले आइकन हैं वो सब यहाँ पे हिलते हैं, उसमें भी एक आपको इफेक्ट टाइप का देखने को मिलता है। तो इस तरीके से हर जगह यहाँ पे इफेक्ट्स बहुत ज्यादा आपको देखने को मिलेंगे। उसी के अलावा यार ग्लोबल के अंदर पता नहीं क्यों, लेकिन यहाँ पे जो कास्टिंग फीचर हमको M I U I eleven में ही देखने को मिल गया था, इसको भी यहाँ पे इन्होंने अनाउंसमेंट की है कि कास्टिंग आपको देखने को मिलती है, जहाँ पे आप प्राइवेट आइटम्स को हाइड भी कर सकते हो। उसका काफ़ी कूल ऑप्शन रहता है कि यार अगर आप कोई चीज़ कहीं पे कास्ट कर रहे हो तो आपका कोई प्राइवेट मैसेज आता है तो वो चीज़ आपको कास्टिंग पे जहां आप कास्ट कर रहे हो वहां पे ना शो हो, तो इसका एक काफ़ी कूल फीचर यहाँ पे मुझे ये अच्छे लगता है। लेकिन ये चीज़ हमने M I U I eleven के साथ पहले ही देख ली थी, तो इसको दोबारा दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं थी, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि इसको दिखाना चाहिए था, लेकिन दिखाया है। उसी के अलावा एक और बहुत ही अच्छा यहाँ पे फीचर जो कि है यहाँ पे floating window. Floating window एक आपका मल्टीटास्किंग विंडो भी यहाँ पे आप उसको कह सकते हो। और ये क्या है कि आप मान लो आपने यहाँ पे वेदर ऐप खोला है और वेदर ऐप की जगह आपको यहाँ पे कोई गेमिंग वगैरह भी करनी है, तो इसके अंदर वो चीज़ आप बहुत ही ईजिली कर सकते हो। कोई भी ऐप के अंदर आप देख सकते हो वेदर में अगर मुझे यहाँ पे सेटिंग्स यहाँ पे भी चलती रहेगी और नीचे आपका पीछे वेदर ऐप भी चलता रहेगा। और इसको बंद करना चाहो तो आप इस तरीके से बंद भी कर सकते हो। और फ्लोटिंग विंडो के अंदर अगर आप मान लो आपको गेमिंग करनी है, गेम आप ओपन करते हो तो थोड़ा टाइम लेता है लोड करने पे, तो आपने गेम भी ओपन सिंपली इसी तरीके से कर दिया और बैकग्राउंड में आप अपना काम कर रहे हो तो वो यहाँ पे गेम आपका लोड भी होता रहेगा और बैकग्राउंड में आप काम भी करते रहोगे। तो ये फ्लोटिंग विंडो का भी एक काफी कूल फीचर आपको इसके अंदर ऑफिशियली देखने को मिल जाएगा, जो कि मल्टीटास्किंग में है। उसी के अलावा मोस्ट अवेटेड फीचर जो हमको M I U I eleven में ही मिल जाना चाहिए ग्लोबल वालों को, लेकिन वो नहीं मिला था, वो है अल्ट्रा बैटरी सेवर। तो इसको ऑफिशियली यहाँ पे कर दिया है कि M I U I twelve के साथ मोस्टली जितने डिवाइसेस हैं सभी में अल्ट्रा बैटरी सेवर मिलेगा, जिसमें आपको यहाँ पे डार्क मोड में स्विच हो जाता है और करीबन करीबन बहुत ही अच्छा आपको यहाँ पे बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। आप यहीं पे कंपेयर कर सकते हो। फिलहाल मुझे यहाँ पे सिक्सटी आवर्स का दिखा रहा है। अगर मैं सिंपली बैटरी सेवर ऑन करूँ, लेकिन अल्ट्रा बैटरी सेवर ऑन करने पे थ्री सिक्सटी आवर्स का यहाँ पे आपको देखने को मिलता है रिमेनिंग टाइम। तो ये काफ़ी कूल फीचर है और मैं इंतज़ार कर रहा हूँ ग्लोबल में भी आ जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा कि यार कभी कभी एकदम डेड होने के लिए रहता है तो आप अल्ट्रा बैटरी सेवर ऑन कर दो तो आपका फ़ोन थोड़ा और आपको पावर दे सकता है, थोड़े और टाइम आपके साथ चल सकता है, जो कि एक काफ़ी कूल ऑप्शन यहाँ पे हो जाता है। उसी के अलावा यहाँ पे एक और जो मोस्ट अवेटेड फीचर था और इसीलिए हम बहुत टाइम से वेट कर रहे थे, वो है ऐप ड्रॉर। आपने यार यहाँ पे ऐप ड्रॉर में सिस्टम लॉन्चर को इंस्टॉल कर करके मैंने भी आपको बताया किस तरीके से करना है, उस पर भी करा था। लेकिन यहाँ पे अब M I U I twelve के साथ जितने भी डिवाइसेस आएंगे सभी के अंदर आपको होम स्क्रीन ऐप ड्रॉर दोनों का ऑफिशियल यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि एक काफ़ी गुड न्यूज़ है यहाँ पे कि अब ऑफिशियली आपको ऐप ड्रॉर मिल जाएगा जब आप M I U I twelve में जाओगे, जो कि एक अच्छी चीज़ रहेगी। यहाँ पे ऐप ड्रॉर में आपको ऐप ड्रॉर की सेटिंग्स वगैरह भी देखने को मिल जाएगी। सेम पोको लॉन्चर की तरह यहाँ पे ऐप ड्रॉर रहता है और काफ़ी अच्छा ऐप ड्रॉर है क्योंकि इसके अंदर एनिमेशन बहुत ही अच्छे अच्छे आपको देखने को मिलते हैं आई ओ एस टाइप वाले। और भी यार आई ओ एस के एनिमेशन अगर मैं ना कहूँ तो भी बहुत ही अच्छा यहाँ पे ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। उसी के अलावा यहाँ पे यार ज़्यादा चीज़ तो डार्क मोड के लिए अनाउंस नहीं करी गई, जो कि हमने चाइना में देखा था कि ऑटोमेटिक कॉन्ट्रास्ट वगैरह यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे डार्क मोड इन्होंने ज़रूर से अनाउंस किया है कि आपको इंडिविजुअल ऐप का सपोर्ट मिल जाएगा, यानी कोई भी ऐप के अंदर आपको डार्क मोड चाहिए आप उसको अनेबल कर सकते हो, डिसेबल कर सकते हो, चाहे वो ऐप सपोर्ट करता हो कि ना करता हो, यानी कोई भी एप्लीकेशन हो आप उसके अंदर डार्क मोड चला सकते हो, चाहे कोई एप्लीकेशन आपके फ़ोन के अंदर हो। फिलहाल तो यहाँ पे ये कि ऑटोमेटिकली एडजस्ट होगा कि नहीं होगा इसका तो अभी ऑप्शन नहीं आ, पता चला है कि आएगा कि नहीं आएगा, ये हमको अब बीटा के अपडेट के बाद ही पता चलेगा। लेकिन यहाँ पे आप adjust according to dark mode wallpaper को भी एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, जो कि एक काफ़ी कूल चीज़ यहाँ पे हो जाएगी और आप थर्ड पार्टी में भी चला सकते हो। और एक तो यार बहुत हंसी आई जब यहाँ पे एक नेक्स्ट फीचर जो इसका है और ये है प्राइवेसी प्रोटेक्शन वाला। प्राइवेसी की बात कर रहे हैं एम आई वाले, उन्होंने कहा है कि यार ये प्राइवेसी का फीचर उनका वन ऑफ the best है और जितने भी यू आई है सब में से अच्छा आपको देखने को मिलता है। और हालांकि मुझे लगता भी है अच्छा है क्योंकि यहाँ पे आप परमिशन नोटिफिकेशन भी अलग अलग देख सकते हो कि अगर आपका बैकग्राउंड में कोई माइक वगैरह यूज़ कर रहा है तो उसको आपको ऊपर ही दिखा देगा कि आपका ये यहाँ पे ये यूज़ कर रहा है, यार इसको हटाओ, ये चीज़ आपको सब देखने को मिल जाएगी। उसी के अलावा ऐप बिहेवियर ये भी अब officially M I U I twelve global में आ जाएगा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि कौन सा एप्लीकेशन ऐसा है जो कि आपका बैकग्राउंड में वर्क कर रहा है, क्या चीज़ आपकी यहाँ पे देख रहा है, वो वो सब भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। हर एक एक डाटा आपको देखने को मिल जाएगा जो भी आप ऐप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो। उसी के अलावा प्राइवेसी में आपको यहाँ पे और भी कई सारी चीज़ें हैं, जैसे वर्चुअल आईडी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी कि आपकी ऑटोमेटिकली फेक आईडी बना के दूसरे डिवाइस को भेज देगा। अगर कोई ऐप आपका यहाँ पे मांग रहा है कि कोई चीज़, तो इसमें ये ऑटोमेटिकली ट्रांसफर कर देगा, जो कि एक काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पे प्राइवेसी के मामले में रहती है। तो फिलहाल तो ये कुछ फीचर हैं जो कि आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन रुको रुको, मैंने आपको कहा था कि कुछ फीचर जो कि नहीं आएंगे, तो फिलहाल यहाँ पे हमको कोई भी जानकारी नहीं है कि कैमरा ऐप के अंदर आपको यहाँ पे चेंज मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं करा है ऑफिशियल इवेंट में। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कैमरा का मोड यहाँ पे चेंज होना और उसी के अलावा कैमरा की सेटिंग चेंज होना, होपफुली मुझे लगता है आएगा ज़रूर, लेकिन इसको आपको आने में एक दो अपडेट्स के बाद में भी देखने को मिले, लेकिन यहाँ पे ये चेंज ज़रूर होगा। इसके अंदर कैमरा में आपको यहाँ पे कलर वगैरह चेंज करने का ऑप्शन, कैमरा मोड यहाँ पे पैनल और टैब में चेंज करने का ऑप्शन, ये सब भी आपको कैमरा के लेआउट में देखने को मिलेगा, लेकिन हो सकता है कुछ अपडेट्स के बाद देखने को मिले। वीडियो के अंदर आपको क्लोन मोड का ऑप्शन, ये भी एक नया फीचर है जो कि आने वाला है, लेकिन हो सकता है इसको आने में अभी थोड़ा टाइम लगे, धीरे धीरे अपडेट में आपको देखने को मिले। उसी के अलावा एक और फीचर जो कि मुझे काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा वो है यहाँ पे यार स्काई चेंजिंग वाला। तो स्काई चेंजिंग वाले का भी कोई अभी तक ध्यान नहीं दिया है, लेकिन ये मुझे लगता है स्काई चेंजिंग वाले फीचर को इंडिया में ऐसा लाया जाएगा कि कुछ लिमिटेड डिवाइस के लिए ही दिया जाएगा। Redmi Note eight Pro, Redmi Note nine, nine Pro ऐसे डिवाइसेस को, जिसमें अब स्काई में आपको डायनेमिक फिल्टर का ऑप्शन मिलता है, यानी लाइव आप स्काई चेंज कर सकते हो, जो कि एक काफी कूल ऑप्शन है। इसके बारे में भी अभी कोई अनाउंसमेंट वगैरह नहीं करी गई है। अब यहाँ पे यार जो ग्लोबल लॉन्च हुआ है ना वो ज़्यादा अच्छा नहीं है। चाइना लॉन्च में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे बताई जाती है, लेकिन ग्लोबल लॉन्च में ये लोग इंग्लिश सही से नहीं बोल पाते हैं, तो थोड़े में ही रख के निपटा देते हैं। इसके लिए हमको वेट करना होगा, जब ये ऑफिशियली जुलाई के अंदर आपके डिवाइस को देखने को मिलेगी तब पता चलेगा कितना हम पानी में गए हैं। लेकिन कुछ फीचर जो कि हमको यहाँ पे चाहिए थे वो आ गए हैं, जैसे कि कंट्रोल पैनल, आपको डार्क मोड वाला फीचर, साथ ही साथ app drawer, ultra battery saver mode, floating window और ये सब विजुअलाइजेशन वगैरह और वेदर एप्लीकेशन देखने को मिल ही जाएगा। अब इनमें से आपका कौन सा फेवरेट फीचर है जो कि आने वाला है, तो उसके बारे में ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताइएगा। और फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो के साथ। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक शेयर करना मत भूलना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा नई वीडियो में। Take care, bye bye.